ओके, हेलो एबरीबन, वन सकेंड, वेलकम टू आज चानल, मैक्सिल स्टेडियर, ठीक है, अब हमारे काफी लक्षिस हो चुके, जहां पर हमने हमारे 60-70% हमने टॉपिक हमारा कवर कर लिया, नाव, या गॉइंग टू कंटीन इड चाप्टर, ठीक है, एकोनॉमिक एन अउक् हैने, इंडिस्ट्रीज इन ब्रजील के पारे में देखते है, क्या है इंडिस्ट्रीज इन ब्रजील, इंक्लू्ट आइन इंस्टील प्रडूक्शन, आॉप्जे जैसे कि अच एक काफी सारी सड़ले लगे और चलने लगे जैसे आप ने देखा कि यहां इंडिया में भी लिडिंडुइंडेस्ट्री इंडुस्ट्री माना जाता है इसिंबली जहां पर vehicles के parts को assemble किया जाता है, और vehicles को बनाया जाता है, petroleum यानि कि patrolls and diesels बनाया यहाँ पर extract करके निकाले जाते हैं, mining की जाती है Chemical production, यानि कि जितनी भी medicines वगई रहे हैं सारे चीजे बनाई जाती है cement बनाया जाता है तिते कि और IT industries के basis पर भी कुछ industries यहाँ पर है similarly food processing like sugar industries, cotton textile and woolen industries have developed well ठीक है और साथी साथ इन industries को लेकर और भी काफी सारे industries से जो यहाँ पर run की जाते हैं जैसे कि आप आप जानते हो कि industries एक ही type का नहीं होता काफी अलग-अलग type के industries होते हैं there are various types of industries based on their nature ठीक है so यहाँ पर food processing जो होता है industries उसमें से शुगर एक है जो शुगर बनाता है शुगर केन को extract करके ठीक है then cotton textile industry जो cotton create करता है woolens बनाते हैं वो एक industry भी यहाँ पर काफी अच्छा flourished है most largely industries is concentrated in the south and south east ठीक है सबसे जादा जो industries है वो southern part of the country में है ब्रजील के southern part में आपको industries सबसे जादा मिलेंगे और south eastern part में सबसे जादा आपको industries वहाँ पर दिखेंगे जो large scale पर चलते हैं ठीक है the north east is traditionally the poorest part of Brazil जो northern part है वो poorest part बोला है ब्रजील के यानि कि उतना ज़्यादा occupation यानि rural part है developed वहाँ पर एरिया नहीं है but it is beginning to attract the new investment दीक है दो उन लोगोंने उस particular place को भी development के towards बढ़ा रहे हैं और वो उने भी एक new place के लिए यानि investment जैसे market strategy खेलने के लिए वहाँ पर भी development किये जा रहे हैं और आने वाले कुछ साल में वो part भी एक नया market has a new market खड़ा होने वाला है तो यह था हमारा industries in Brazil अब देखते हैं कि इंडिस्ट्री इंडिया में इंडिया में इंडिस्ट्री कॉन से लीड करते हैं तो mark करो point सबसे first वाला जारकंड औरिशा adjoining 36 गर मध्यप्रदेश पार्ट अब रजिस्तान कर्णाडगा एं तब मिलनाडू अकांट फर मोस ओडिरीजर्व सब मैटालिक मिनेरल सबसे जदा मैटालिक मिनेरल्स अभी यानि कि जितने मैटल्स जो मिनेरल्स जो की मैटल्स बनाने में काम आते हैं जैसे पर्टिकुलर्री दे नौर्थ इसन पाप दे पेनिंसुला है वरी हाई कंसेंट्रेशन अफेवी मेटागलोरिक इंडूस्ट्री वित अल्मोस्ट इस्टील सेंटर सिच्वेटेटी यह जैसे कि मैंने आपको इससे पहले कहा कि अभी-भी मैंने कहा आपको कि हमारा इंडिय लेडिंग है आयन इंडूस्ट्री में यानि कि अगर आप मैटगलेरिक इंडूस्ट्री देखोगे यानि की इंडूस्ट्री इस बेस्ट ऑन हैवी द्यूटी ठीक है और हैवी मिनेरल्स जहां पर जितने भी ऐलिमीनियून स्टील आयन के प्रड़क्स बनाए जाते हैं वह तो हमारे इंडिया में सबसे ज़्यादा कंसेंट्रीटेड है और नदन पार्ट में है जस्ट अपोजिट टुदे ब्रजील टिक है अविश्टी अप्रड़क्स अप्रड़क्स अगर अगर एसे यूज़ करोगे तो उससे वह उससे कुछ फरक नहीं पड़ेगा नहीं वह फायर कैच करेगा तो ऐसे मटेरियल्स भी बनाए जाते हैं हमारे इंडिया में ठीक है अलॉंग टीप पावर फ्रम दामदरिवली कॉर्परेशन और नमबर अव थर्मल पावर प्रोजेक्स हाज अड़े टुदी एडवांटेज और दीरे दीरे क्या हुआ कि जैसे जैसे आगे modern age एरा आते गया age बदल रहा है वैसे वैसे thermal powers वगेरे projects वगेरे भी काफी साथ है यहाँ पर launch किये गए हैं इंडिया में तीक है और development के लिए राजस्तान has copper, lead and zinc ठीक है and करनड़गा has steel, magnesium and aluminium and Tamil Nadu has aluminium metal industry so mostly metagloric industry में हम lead करते हैं जहाँ steel, iron and steel industry में हम leading माने जाते हैं तो आपको यहाँ से first point, second point and third point याद रखना काफी काफी जरूरी है तो यह आगे देखते हैं कि आगे यहाँ पर industries in Brazil लिखा है वो industries in India है ठीक है उपर Brazil नहीं है वो Brazil के बारे में हमने already discuss कर लिया so अभी metagloric industry छोड़ कर और भी काफे सारे industries है according to the nature जैसे agro-based industries जो agricultural related goods बनाता है ठीक है so since हम हम agrian country है तो हम agro-based industries agricultural के basis पे भी हम कुछ goods बनाते हैं जैसे agro-based industries includes cotton, jute and sugar are heavily concentrated in the raw material producing areas the forest-based industries कुछ material कुछ goods or commodity forest-based भी है जो हम यहां पर इंडिया में वो भी industries चलते हैं जैसे including paper, plywoods, matches, resins यानि की gum, glue and lack are increasingly finding concentration in the forest area of various states ठीक है अले अलग स्टेट्स में यह सारे products भी बनाए जाते हैं जो की forest-based industries बनाती है ठीक है the coastal belt of Kerala has a heavy concentration of coir, cobra and fish canning industry ठीक है यहां पर fish canning industry भी होता है कैरला जिसे state में जहां पर coconuts के ज्यादा consumption होते हैं जहां coconuts ज्यादा plenty of available होता है तो उनके coir, coir यानि की आप बोल सकते हो की जो भूसा होता है जो घास जो बोलते है ना की जो cooler की यहां पर cooler में लगाया जाता है उसे fit किया जाता है उसे कोयर बोल सकते हो आप और खोबरा जो आप खाने में यूज कर सकते हो जो महारशन की उजीन में mostly और साउथ इंगिन्स भी यूज करते हैं खोबरा को ठीक है then fish canning industry जो fish को पकड़कर canning has can में बना कर देती है ठीक है fish को पकड़ती है fish के eggs जो sturgeon fish की जो egg होते हैं जिने हम caviar बोलते हैं ठीक हो caviar को भी pack करके उनकी canning करके बेची जाती है since हमारा आपने पहले ही पढ़ लिया कि हमारे इंडिया में fishing को काफी जादे importance दिया है because हम fishes यह canned fishes को import भी करते sorry export भी करते हैं ठीक है तो यह था हमारा industries in India and industries in Brazil और जो अभी हमारा last जो है वो है हमारा trade उससे पहले industries in India का कुछ points और है जो discuss कर लेते हैं हम ठीक है of bulk of a salt in the country ठीक है salt create किया जाता है बनाया जाता है गुजरात राजेस्तान ने तमिल नाडू जैसे particular जगे पे mechanical engineering, electricals, automobile, fertilizers and numerous consumer industries which shows little bias for raw materials have come up all over the country with heavier concentration near the big cities ठीक है बड़ी-बड़ी big cities की यहाँ पर बहुत सारे ऐसे mechanical engineering, electrical, automobile, fertilizers ऐसे कापी सारे consumer industries है जो की खड़े किये जा रहे है for the development of the particular country ठीक है यानि कि इंडिया के development कि रहे यह सारे industries को भी धीरे-धीरे launch किया जा रहा है ठीक है तो अब हमारे last topic पर आ जाते हैं trade अब जैसे हमने primary occupations को हमने bifurcate करके agricultural, mining, fishing हमने दोनों industries में देखा और फिर comparison किया और फिर बाद में हमने next to primary हमने secondary industries का भी हमने देखा कि Brazil में क्या importance है और हमारी इंडिया में क्या important है वैसे अब हम trade के बारे में भी देखेंगे कि trade हमारे इंडिया में क्या importance role play करता है और हमारे Brazil में क्या important role play करता है सबसे पहले trade समझना है what is trade trade is nothing but trade is an activity which allows buying and selling of goods and commodity कोई भी particular goods को आप अगर खरीद रहे हो purchase कर रहे हो that means you are buying that goods और कोई भी particular commodity अगर आप बेच रहे हो as a seller if you sell the goods ठीके that means you are selling the goods ठीके तो buying and selling ठीके buying and selling of goods and commodity is known as trade ठीके और अगर यही trade को में large scale अगर international निवल पे बोलना चाहो तो I can say import and export of goods and commodity is known as trade ठीके importing and exporting of goods and commodity is known as trade so यहाँ पर Brazil के trade के बादे बात किया है कि Brazil mean the exports iron ore ठीके mark करो very very important कि कौन से चीज़े export करता है ब्रजील तो Brazil mean the export iron ore, coffee, cotton, sugar, tobacco, oranges and bananas while it imports machinery, chemical products, fertilizers, wheat, heavy vehicles, mineral oil and lubricants so यह सारे particular products है जो import and export किये जाते हैं then major trading partners are trading partners इनके सबसे ज़्यादा share जो होती है trade में export and import होता है वो किन के साथ होता है जर्मनी के साथ USA, Canada, Italy ठीके ब्रजील का then trade makes up to 25% of GDP और फूरे GDP में trade यानि की service sector से इनको 25% जो है share वो दिया गया है now trade in India, India के trade के बारे में देखते हैं जैसे हमने Brazil के देखे, so India mainly exports tea, mangoes, coffee, spices, leather and leather goods, iron ore, cotton and silk textiles while it mainly imports petroleum, machines, pulse and precious stones, gold and silver, paper, medicines etc. यह सारे चीजे हम क्या करते हैं हम import करते हैं then India's major trading partners, India के major trading trader partners क्या है UK, USA, Germany, China, etc. यह सारे points को आपको mark करना है because again it's very important, highlight करके रखे इन्हें Indian companies set up industrial central all over Brazil and invested a lot of capital the Indian companies have invested in such sector as IT, pharmaceuticals, energy, agribusiness, mining, engineering and auto sectors अब यहां पर India ने कुछ particular percent of investment भी किया है Brazil के साथ तो यहां नहीं है ब्रजील के साथ भी कुछ investment यहां नहीं है उन्होंने particular industry के जोगी अभी मैंने बोला कि IT industry के लिए agro based industries के लिए then mining के लिए उन्होंने क्या किया है Brazil के साथ एक particular investment किया है कि आने वाले future में यहां से business काफी ज़्यादा होगा because another part of the Brazil में market set करने के लिए काफी अच्छा particular जगा है Brazil footprint in India is smaller but important अब यहां पर बोला है कि Brazil ने भी कुछ certain amount of investment यहां पर किया है और वो कम किया है हाला कि वो कम investment किया है बट जितने भी किये हैं वो बहुत important sectors में किया है तो देखते हैं कौन से वो sectors है तो the Brazilian companies have invested in automobiles, automobiles में किया है IT, mining, energy, biofuels, foodware sector in India ठीक है यह सारे particular Brazil के हैं जो Brazil ने यहां पर investment किये हैं इंडिया के साथ तो यह था हमारा about the trade ठीक है आज अब हम इस chapter के end में आ चुके हैं, we have completed the chapter ठीक है जहां यह chapter में हमने actually पढ़ा गया, economic के बारे में पढ़ा country के कि what is the economic of the India and Brazil we have compared both the economic pattern, both the economic structure of the India and Brazil ठीक है, and as well as we have discussed about the various occupation and their GDP contribution ठीक है, so आपके, hope आप लोगो ने नोट्स बनाया होंगे और आप सभी को concept जो होगा वो क्लियर वो गया होगा, so आपको करना क्या है, नोट्स बनाना है और अपकी exam के लिए आपको प्रिपार करना है, ठीक है, so thank you for your cooperation, ठीक thanks, अगर आपको किसी भी doubts, किसी भी subject, किसी भी concept के regarding, अगर आपको doubts है, please mention in the comment box, ठीक है, मैं वो doubts आपकी complete करने की फूरी कोशिच करूँगा, तो next video में हम new chapter के साथ मिलेंगे, तो तब तक के लिए, please share, like, comment and subscribe, thank you.